दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज फटाफट GK में हम देखने वाले हैं टॉप थर्टी ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि परीक्षाओं में बहुत बार पूछे जाते हैं। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखिएगा। तीस में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। फटाफट GK की video only top study YouTube channel पर रात में नौ बजे रेगुलर आती है। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, इस वीडियो को जरूर देख लिया करें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। आ, पहला क्वेश्चन है, चंद्र सतह पर एक प्रेक्षक को दिन के समय आकाश दिखाई देगा, आकाश किस कलर का दिखाई देगा, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा काले रंग का दिखाई देगा, यानी कि पहले क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। दूसरा क्वेश्चन है, अनेकांतवाद निम्नलिखित में से किसका मूलभूत सिद्धांत एवं दर्शन है? अनेक, अनेकावाद निम्नलिखित में से किसका मूलभूत सिद्धांत एवं दर्शन है? तो दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? बिल्कुल सही, जैन धर्म का, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। तीसरा क्वेश्चन है, क्रिकेट में प्रयुक्त गेंद का वजन कितना होता है? क्रिकेट में प्रयुक्त गेंद का वजन मेरे प्यारे दोस्तों 155.9 ग्राम से लेकर के 163 ग्राम तक होता है, यानी कि तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर आपको ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित राज्यों में से किस भारतीय राज्य को जैविक खेती करने वाली प्रथम राज्य घोषित किया गया है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा सिक्किम राज्य को, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत में जनसंख्या वृद्धि के इतिहास में कौन सा महाविभाजक का वर्ष कहलाता है? पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 1921 ईस्वी, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर। प्यारे दोस्तों, 6000 क्वेश्चन आंसर्स की PDF जो हमारी मास्टर PDF है, अब इसमें दो PDF हमने और ऐड कर दी है, Current Affairs 2023 और स्टैटिक GK की, यानी कि अब इसमें मिलेंगे 8000 क्वेश्चन आंसर्स के करीब आपको क्वेश्चन। अब दोस्तों ये क्वेश्चन आंसर्स आपको मिलेंगे वन सेवेंटी रुपीज़ में, फाइव हंड्रेड रुपीज़ नहीं पेड करने हैं, और सारे सब्जेक्ट बाकी के तो मैंने यहाँ पे लिखे रखे हैं जो आपको इस PDF में मिलेंगे। अब दोस्तों बात आती है कि इस PDF को आप कैसे ले सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, या तो डायरेक्टली वहाँ पर क्लिक करके पेमेंट करके PDF ले लीजिए, या फिर आप हमारे इस व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करना। मैसेज केवल इतना करना है कि सर मास्टर PDF का लिंक भेजिए, और कोई मैसेज नहीं करना है हेलो, अगर करोगे तो रिप्लाई नहीं मिलेगा, ये ध्यान रखना।
और ये व्हाट्सअप नंबर यहाँ पर भी लिखा हुआ मिलेगा हर एक स्लाइड में। छठा क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुसार संविधान संशोधन विधेयक संसद के किस सदन में पारित होता है? दोस्तों छठे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? देखिए दोनों ऊपरी और निचले सदन अलग से, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर। सातवां क्वेश्चन है, महाकुंभ मेला कितने वर्षों के अंतराल में लगता है? दोस्तों महाकुंभ मेला 12 वर्षों के अंतराल में लगता है। सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन है, फ्लाइट रिकॉर्ड, रिकॉर्डर को तकनीकी दृष्टि से क्या कहते हैं? दोस्तों फ्लाइट रिकॉर्डर को तकनीकी दृष्टि से कहते हैं ब्लैक बॉक्स, ठीक है, और ये ऑरेंज कलर का होता है। तो कई बार ये भी पूछा जाता है दोस्तों कि ब्लैक बॉक्स किस कलर का होता है, ये ध्यान रखना है। ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा आठवें क्वेश्चन का सही उत्तर। नौवां क्वेश्चन है, डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है? डॉपलर प्रभाव दोस्तों ध्वनि से संबंधित है, ए राइट आंसर रहेगा नौवें क्वेश्चन का सही उत्तर। दसवां क्वेश्चन है, अकबर ने फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा किसकी स्मृति में बनवाया था? देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अपनी गुजरात विजय की स्मृति में, यानी कि राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा दसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। राज्यसभा किसके द्वारा भंग की जा सकती है? देखिए राज्यसभा को तो कभी भंग ही नहीं किया जा सकता, वो परमानेंट हाउस है। तो राइट आंसर इज डी, ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। बारहवां क्वेश्चन है, एंगस्ट्रम क्या मापता है? राइट आंसर रहेगा तरंग दैर्ध्य मापता है दोस्तों, यानी कि बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रोटेनोपिया एक प्रकार की वर्णअंधता है, उसमें रोगी को आ, कौन सा रंग नहीं आ, देख पाता है? तो इसमें दोस्तों जो रोगी होता है वो लाल रंग नहीं देख पाता है। तेरहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, लाल चने में कौन सा एंजाइम मिलता है? और फटाफट GK की अगर आप पूरी प्लेलिस्ट देखना चाहते हैं तो दो मेथड है देखने के, या तो आप Only Top Study Fatafat GK Playlist ये यूट्यूब पर सर्च कर लेना, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, वहाँ पर भी प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा डायस्टेस, यानी कि राइट आंसर इज डी, ये आपको याद रखना है। सौरमंडल, सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? दोस्तों सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह तो सभी को पता होगा कौन सा है दोस्तों, जुपिटर। अगर दूसरे की बात की जाए तो दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है दोस्तों शनि ग्रह। पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। सोलहवां क्वेश्चन है, वह प्राचीन महाजनपद कौन सा है जिसने पहली बार युद्ध में हाथियों का प्रयोग किया था? दोस्तों हाथियों का प्रयोग करने वाला पहला महाजनपद था मगध। सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। सत्रहवां क्वेश्चन है, पृथ्वी की आयु का आकलन किससे किया जाता है? देखिए पृथ्वी की आयु का आकलन दोस्तों यूरेनियम डेटिंग से किया जाता है, तो सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। अट्ठारहवां क्वेश्चन है, तारे क्यों टिमटिमाते हैं? तारे क्यों टिमटिमाते हैं? तो अट्ठारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अपवर्तन के कारण। अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा, ये आपको याद रखना है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, एक नैनो सेकंड में होते हैं, तो एक नैनो सेकंड में होते हैं दोस्तों टेन की पावर माइनस नाइन सेकंड, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा उन्नीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। बीसवां क्वेश्चन है, मैत्री एक्सप्रेस रेल सेवा का संबंध किससे है? दोस्तों मैत्री एक्सप्रेस रेल सेवा का संबंध किससे है? तो राइट आंसर रहेगा भारत बांग्लादेश से, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। पत्तियों में बने हुए खाद्य पदार्थों का स्थानांतरण किसके माध्यम से होता है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा फ्लोएम द्वारा, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा इक्कीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। बाईसवां क्वेश्चन है, चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे किससे संबंधित है? तो देखिए बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? नगर निकाय। ठीक है, बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। तेईसवां क्वेश्चन है, सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता किस तत्व की होती है?
तो तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर इज क्लोरीन, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा तेईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। चौबीसवां क्वेश्चन है, पाटलिपुत्र शहर की नींव किसने रखी थी? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों उदयन, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा चौबीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। पच्चीसवां क्वेश्चन है, डोमिंगो पायस किसके दरबार में आया? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कृष्ण देव राय के। ठीक है, पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। छब्बीसवां क्वेश्चन है, भारत शासन अधिनियम 1935 द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसे दी गई थी? तो ये आपको बताना है, इसका सही आंसर क्या रहेगा। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा गवर्नर जनरल को, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा छब्बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, आ, पुस्तक टारगेट थ्री बिलियन के लेखक कौन है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी और श्री जनपाल सिंह, यानी कि ए और बी दोनों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि राइट आंसर इज डी, ये आपको याद रखना है। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है दोस्तों, सेब का खाने योग्य भाग कौन सा है? रसदार थैलेमस। अट्ठाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, याद रखना है। उनतीसवां क्वेश्चन है, एशिया तथा उत्तरी अमेरिका किसके द्वारा पृथक होते हैं? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बेरिंग जलडमरू मध्य के, यानी कि उनतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। तीसरा क्वेश्चन है, हंटर कमीशन की रिपोर्ट में किसके विकास पर विशेष जोर दिया गया था? तीसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा प्राथमिक शिक्षा पर। ठीक है, राइट आंसर इज डी, ये आपको याद रखना है तीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। देखिए तीस में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं फटाफट कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और ये टेस्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए कि महाकुंभ मेला कितने वर्षों के अंतराल में लगता है, इसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। Only top study app download नहीं किया तो ऐप डाउनलोड करिए, फाइव स्टार की रेटिंग करिएगा। उसके बाद में आपको यहाँ से डेली Current Affairs की PDF, यूट्यूब की कई फ्री PDF मिल जाएगी।
अब दोस्तों 6000 क्वेश्चन आंसर्स की मास्टर PDF के बारे में बात कर लेते हैं, जो कि 8000 क्वेश्चन आंसर्स अब मिलेंगे इसमें आपको। दो PDF हमने इसके साथ में फ्री कर दी है। पाँच सौ रुपये की PDF आपको मिल जाएगी एक सौ सत्तर रुपये में। अभी थोड़े दिन बाद इसके प्राइस दो सौ रुपये हो जाएंगे दोस्तों, तो ऑफ़र पहले ही अवेल कर लेना प्राइस बढ़ने से पहले। अच्छा, आप इस PDF को आप ले कैसे सकते हैं? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है इस PDF का, वहाँ से ले सकते हैं। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, या फिर व्हाट्सअप नंबर पे आपको सिर्फ एक मैसेज करना है कि सर मास्टर PDF का लिंक भेजिए, और कोई मैसेज मत करना, तो आपको लिंक मिलेगा, उस पर पेमेंट करना है, PDF मिल जाएगी। अच्छा, किसके लिए इंपॉर्टेंट है? किसी भी एग्जाम के लिए आपको अगर history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK ये सब्जेक्ट पढ़ने हैं तो आप इस PDF को फटाफट परचेज कर लीजिए। ये मास्टर PDF आपके फ़ोन में ज़रूर होनी चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।